नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। bihar vidhan sabha का शीतकालीन सत्र शुरू होने जा रहा है। बताया जा रहा है कि bihar vidhan sabha का शीतकालीन सत्र नवंबर के आखिरी हफ्ते में शुरू हो सकता है, लेकिन इस बार का विधानसभा सत्र जो है वो काफी हंगामेदार हो सकता है। बता दें कि विपक्ष कई मुद्दों को उठा सकता है, चाहे वो बेगूसराय का गोलीकांड हो या फिर गोपालगंज से जो महागठबंधन के प्रत्याशी है उपचुनाव में मोहन प्रसाद गुप्ता, उनके शराब तस्करों से कनेक्शन को लेकर के हो या फिर बिहटा में बालू माफियाओं को लेकर हो, इन सभी मुद्दों को लेकर के बीजेपी जो है ये हंगामा कर सकती है bihar vidhan sabha के शीतकालीन सत्र में। वहीं bihar vidhan sabha के शीतकालीन सत्र को लेकर के तैयारियां की जा रही है। नवंबर के आखिरी हफ्ते में bihar vidhan sabha का शीतकालीन सत्र शुरू हो जाएगा और इसको लेकर के सुनिश्चित किया जा रहा है कि सभी जो सदस्य हैं वो अच्छी तरीके से जो संचालन होगा उसकी भूमिका को सुनिश्चित करें। इसके अलावा bihar vidhan sabha के शीतकालीन सत्र के आहूत करने की तैयारी जो है वो की जा रही है और राज्यपाल की सहमति से राज्य सरकार तारीखों पर विचार करेगी। वहीं विधानसभा से जुड़े सूत्रों की अगर आ, माने तो बिहार विधानसभा सचिवालय इसी महीने के अंतिम सप्ताह में शीतकालीन सत्र शुरू होगा। इसे लेकर के तैयारियां जो तमाम है वो की जा रही है और विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी की अध्यक्षता में बैठक का आयोजन किया गया है। गुरुवार को हुई इस बैठक में विधानसभा अध्यक्ष के कार्यालय कक्ष में सभी पदाधिकारियों को बुलाया गया था और सत्र आयोजन किया गया था। बता दें कि विधानसभा अध्यक्ष की ओर से स्वच्छता और सफाई को लेकर दिशा निर्देश जारी किए गए हैं और सदन के अंदर माइक की व्यवस्था को सही करने के अलावा विधानसभा के नए भवन को जोड़ने वाले मार्ग में स्थायी शेड के निर्माण का भी आदेश दिया गया है। सियासी गलियारों में चर्चा है कि महागठबंधन उपचुनाव को लिटमस टेस्ट मानकर चल रहा है। महागठबंधन को उम्मीद है कि दोनों सीटों पर आरजेडी के उम्मीदवार जीत दर्ज करेंगे। वहीं उपचुनाव में हुई कम वोटिंग को लेकर सियासी दलों में चर्चाओं का बाजार भी गर्म है। वहीं बीजेपी का कहना है कि दोनों सीटों से बीजेपी के उम्मीदवार क्लीन स्वीप कर रहे हैं। वहीं तमाम जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं। ये अच्छी तरीके से सुनिश्चित किया जा रहा है कि स्वच्छता का ध्यान रखा जाए, साथ ही जो भी तमाम वहां पर माइक से लेकर के जो भी सुविधाएं हैं ये bihar vidhan sabha के सदस्यों को मिले, इस चीज का भी ध्यान रखा जा रहा है। लेकिन इस बार का जो bihar vidhan sabha का शीतकालीन सत्र है इसमें हंगामा तो देखने को मिलेगा ही। deswanews में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।